हेलो friends, मैं हूं bholi और स्वागत करती हूं आप सभी का आपके अपने चैनल cookwithbholi में। आज हम बनाने वाले हैं kamalkakdi की बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी। ये खाने में बहुत ही हेल्दी है और टेस्टी भी होती है और इसके फ़ायदे तो बहुत सारे हैं। इसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में फाइबर होती है और पचाने में भी सहायक होती है। ये बालों के लिए, स्किन के लिए, स्ट्रेस कम करने के लिए और बहुत ज़्यादा इसके अंदर में विटामिन्स होते हैं, तो ये बहुत उपयोगी है। तो इसे आप ज़रूर एक बार खा करके देखिए इस तरह से बना करके। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर 500 ग्राम ये kamalkakdi ले ली है और सबसे पहले इसे मैंने इस तरह से छील लिया है। तो सारे जो kamalkakdi है इस तरह से हम छील लेंगे, तो बहुत ही इजीली ये छील जाती है। और ये ना अक्सर तालाब के अंदर पाई जाती है, तो इसके कारण इसमें ना बहुत ज़्यादा मात्रा में कीचड़ भी होती है। तो आप इसे बहुत अच्छे से साफ़ कर लीजिए। और ये देखिए, आज तो मुझे बहुत साफ़ सुथरी मिली है, बहुत ज़्यादा मिट्टी नहीं है इसके अंदर, ये देखिए, वरना इसके अंदर जो छेद है ना उसमें बहुत ज़्यादा मिट्टी घुसी हुई रहती है। तो जब भी आप इसे लेना तो एक बात ध्यान में रख कर के लीजिए कि इसके जो दोनों साइड का जो सीरा होता है ना वो बंद वाला लीजिए, तो उसमें बहुत कम मिट्टी घुसती है अंदर और साफ़ करने में भी बहुत आसानी होती। तो इसे दो बार मैंने धो करके ले लिया है और इस, अब इसे कुकर में डालेंगे। और यहाँ पर एक मुट्ठी जितनी मैंने चने की दाल ली है, इसे भी धो करके डाल देंगे। एक छोटा चम्मच नमक डाल देंगे और एक छोटा चम्मच यहाँ पर मैंने हल्दी का पाउडर डाला। एक गिलास इसमें पानी डाल देंगे। अब इसे 8 से 10 सीटी लगा करके हमें पका लेना है। अब यहाँ पर मैंने 7-8 कली लहसुन ली है, इसे बारीक काट लिया है। 3 हरी मिर्च है, सूखी मीठा नीम की पत्तियां हैं और 2 तेज पत्ती है। एक कढ़ाई में मैंने 2-3 चम्मच तेल गरम करने के लिए रख दिया है। सबसे पहले इसमें जीरा डालेंगे। जीरा जैसे ही क्रैक हो जाए उसके बाद में हम इसमें कटी हुई लहसुन डाल देंगे और जो हरी मिर्च हमने काट करके रखी उसे भी डाल देंगे। मीठा नीम की पत्तियाँ और तेज पत्ती। अगर आप खड़े मसाले डालना चाहते हैं तो यहाँ पर उसे भी डाल सकते हैं। यहाँ पर एक बड़ा बारीक कटा हुआ प्याज है, इसे भी डाल देंगे और प्याज को अच्छे से गुलाबी होने तक हमें भून लेना है इसे। 3 मीडियम साइज़ के टमाटर हैं, इन्हें भी मैंने काट करके रख लिया है। जैसे ही प्याज भून जाए इसे भी हम इसी में डाल देंगे। अब इसी में एक छोटा चम्मच हल्दी का पाउडर और डाल देंगे। 2 चम्मच धनिया का पाउडर है, एक छोटा चम्मच या स्वाद अनुसार यहाँ पर हम लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे और एक छोटा चम्मच नमक वापस से डाल देंगे। तो पहले भी हमने नमक डाला था, उसे ध्यान में रख करके डालना है नमक। एक चम्मच कसूरी मेथी है यहाँ पर।
इसे भी डाल करके मिक्स कर लेंगे और टमाटर गलने तक हमें इसे भून लेना है। तो जब तक ये टमाटर भून रही है तब तक इसे भी हम चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए पक चुकी है। जो kamalkakdi है और दाल है दोनों अच्छे से पक चुकी है। तो ये देखिए मसाले भून चुके हैं। अब इसमें हमने जो kamalkakdi उबाल करके रखी है उसे डाल देंगे। तो इसका पानी हमें फेंकना नहीं है, पानी हम थोड़ी देर के बाद यूज़ करेंगे। पहले इसे डालेंगे और दो तीन मिनट के लिए इसे मसालों के साथ में हमें भूनना है। इसी में हम एक चम्मच गरम masala का पाउडर डाल देंगे और दो तीन मिनट के लिए आप इसे मसालों के साथ में ही मिला करके भून लीजिए। तो ये देखिए सब्जियां अच्छे से भून चुकी है। अब इसमें हमने जो पानी रखा था ना इसे उबाल करके उसे डाल देंगे और एक गिलास पानी यहाँ पर मैंने और डाला है। तो आपको जितना भी गाढ़ा या पतला रखना है उसके हिसाब से आप यहाँ पर पानी डाल दीजिए और अब इसे मिक्स कर लेंगे। ऊपर से हरी धनिया की पत्तियाँ डाल देंगे और इसे वापस से तीन चार मिनट के लिए हम उबलने देंगे। तो ढक्कन लगा दीजिए और ये लीजिए तीन से चार मिनट के बाद में हमारी जो सब्जी है वो बन करके तैयार है। और एकदम सिंपल और देसी तरीके से मैंने इसे बनाया है। तो आप एक बार इस तरह से ज़रूर बना करके देखिए, बहुत ही टेस्टी लगती है और बहुत ही सिंपल है इसे बनाना। तो आप सभी को भी ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। I hope आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। और मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।